दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है जो हम लोग अपने शरीर पर टैटू बनवाते हैं वो कभी मिटता क्यों नहीं? चलिए आज इस वीडियो में जानते हैं। आजकल टैटू का एक ट्रेंड सा बन गया है। कोई अपने प्यार के लिए तो कोई अपने माँ के लिए तो कोई अपने शौक़ के लिए टैटू बनवा रहा है। लेकिन दरअसल दोस्तों, टैटू को बनाने में स्याही से भरी बहुत सी छोटी छोटी सुइयों का उपयोग किया जाता है। यह सुई हमारे त्वचा के सबसे ऊपरी परत एपिडर्मिस को भेद कर उसके नीचे मौजूद डर्मिस तक पहुंच जाती है, जिससे हमारे त्वचा को काफ़ी नुकसान पहुंचता है और हमारे शरीर में जहां भी नुकसान होता है वहां श्वेत रुधिर कणिका पहुंच जाती है, जिन्हें माइक्रोफैग कहा जाता है। यह माइक्रोफैग स्याही को निगल कर उसको साफ करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उसके लिए यह स्याही एक बाहरी पदार्थ होता है। यह सेल्स काफ़ी सूक्ष्म होने के कारण ही कुछ ही स्याही को सोख पाते हैं और कुछ स्याही बच जाती है और यह बची हुई स्याही त्वचा के नीचे डर्मिस में मौजूद माइक्रोब्लास्ट के द्वारा सोख ली जाती है और यह दोनों सेल्स फाइब्रोब्लास्ट और माइक्रोफेग दोनों ही डर्मिस में रह जाते हैं, लेकिन सबसे ऊपरी परत एपिडर्मिस द्वारा सोखी हुई स्याही मिट जाती है, क्योंकि एपिडर्मिस के सेल्स नियमित रूप से बदलती रहती है, लेकिन डर्मिस के अंदर मौजूद माइक्रोफेग लंबे समय तक जीवित रहती है और यदि यह सेल्स मरती है तो उसके स्थान पर न्यू सेल्स आ जाती है और उन्हें निगल जाती है, जिससे टैटू कभी नहीं मिटता। दोस्तों, ऐसे ही नए नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारा उत्साह बढ़ाने के लिए वीडियो को लाइक करें।